हेलो बच्चों, इस वीडियो में हम ये जानेंगे कि how to qualify M P C P C T exam 2022। हम ये समझने की कोशिश करेंगे कि CPCT exam क्यों देना चाहिए और ये किस काम में आएगा और हमें इसे किस प्रकार से अटेम्प्ट करना है। अभी तक जिन बच्चों ने फॉर्म डाल दिया है वो बच्चे मात्र इसका 30 दिन में प्रैक्टिस करके इस एग्ज़ाम को क्वालिफाई कर सकते हैं। मात्र एक माह की तैयारी के साथ आप CPCT परीक्षा पास कर सकते हैं। वर्तमान में CPCT परीक्षा शासकीय विभागों में अनिवार्य कर दी गई है। CPCT exam क्वालिफाई कैसे करें? आज का युग कंप्यूटर का युग है, जहां पर सभी सरकारी कामकाज आजकल कंप्यूटर से ही किए जा रहे हैं। सभी गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में निकलने वाली ज़्यादातर भर्तियों में CPCT को अनिवार्य कर दिया गया है। मध्य प्रदेश सरकार ने स्पष्ट कर दिया है कि आने वाले समय में पटवारी एग्ज़ाम, सहायक grade, computer operator grade 3 और सभी ऑफिस कार्य की पोस्ट के लिए CPCT पास होना अनिवार्य है। हम ये जानेंगे कि how to qualify M P C P C T exam 2022। इसके हम इम्पोर्टेंट टॉप 10 टिप्स देखेंगे जिसे हमें फॉलो करके इस एग्ज़ाम को क्वालिफाई करना है। देखिए बच्चों, मैंने CPCT exam के सभी प्रश्नों के पैटर्न को विस्तार से समझा और उसके बाद ही मैं आपको ये टिप्स दे रहा हूँ। आज मैं आपको ये बताने वाला हूँ कि CPCT exam 2022 को कैसे आप मात्र 30 दिन में पास कर सकते हैं। विदाउट प्रैक्टिस एग्ज़ाम क्वालिफाई नहीं की जा सकती। आप ये हमेशा ध्यान रखना कि किसी भी मेहनत के अलावा कोई भी कार्य को पूर्ण नहीं किया जा सकता। सफलता हासिल करने के लिए आपको इस एग्ज़ाम के लिए 30 दिन का समय निकालना होगा। मैं इस पोस्ट के माध्यम से आपको ये बताना चाहता हूँ कि एग्ज़ाम में किस तरह के प्रश्न पूछे जा रहे हैं, उनका पैटर्न क्या है और उस एग्ज़ाम में कुछ 3 टेस्ट होंगे जिसे हम इस प्रकार से देखेंगे। पहला computer general and maths reasoning, दूसरा इंग्लिश की टाइपिंग और तीसरा हिंदी की टाइपिंग रहेगी। इंग्लिश की टाइपिंग किस प्रकार होगी आप समझें। इंग्लिश की टाइपिंग जो टेस्ट होगा उसमें कुल 15 मिनट का समय दिया जाएगा। इस टाइपिंग में आपको टेस्ट को ख़त्म करना होगा इस सर्टन टाइम में। अंग्रेजी के टाइपिंग में जो फेल होते हैं इसके कुछ कारण है कि वो टाइपिंग टेस्ट में कुछ गलतियां करते हैं, इसलिए उनका अंग्रेजी का टाइपिंग टेस्ट नहीं निकल पाता। मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि अंग्रेजी टाइपिंग में क्या गलती होती है जो कि हमें नहीं करना है। जब आप टाइप करना चालू करें तो बीच में कभी भी रुकना नहीं है। अगर कोई शब्द गलत हो जाता है तो उसे सुधारने की कोशिश ना करें। टाइपिंग में आपको बैक स्पेस का कभी इस्तेमाल नहीं करना है। यदि आप बैक स्पेस का इस्तेमाल करते हैं तो आपका समय भी ख़राब होगा और आप टेस्ट के जो 15 मिनट आपको दिए गए हैं वो कभी कंप्लीट नहीं कर पाएंगे, आप उसका पूरा यूज़ नहीं कर पाएंगे।
टाइपिंग के दौरान यदि कोई बहुत बड़ा वर्ड आ जाता है जो कि आपको मुश्किल लग रहा है तो आप कुछ भी मत करिए, आप उसका एक लेटर टाइप करें और स्पेस देकर आगे बढ़ जाएँ और अगला वर्ड टाइप करने लगे। जैसे ही टेस्ट खत्म होगा आपको तुरंत उसे सबमिट करना है। इस प्रकार से आप अपने समय को बचा सकते हैं और अपनी स्पीड में टाइम को बिना डिले किए पूरी तरह से कंप्लीट कर सकते हैं। अंग्रेजी की टाइपिंग जैसे ही कंप्लीट होगी बच्चों, आपको फिर से 15 मिनट का समय दिया जाएगा जो कि एक रेस्ट टाइम रहेगा, जिसमें आप अगले टेस्ट के लिए तैयार हो जाएंगे। इसमें एग्जामिनर आपके कंप्यूटर में रेमिंगटन गेल फॉन्ट को सेट कर देंगे। इसके बाद जैसे ही 15 मिनट का आप रेस्ट आप लोगे, जैसे ही वो कंप्लीट होगा उसके बाद आप हिंदी टाइपिंग के लिए रेडी हो जाओगे। हिंदी टाइपिंग में भी लगभग 15 मिनट का समय रहेगा, लगभग नहीं हंड्रेड परसेंट पंद्रह मिनट का ही समय रहेगा, जिसमें आपको पूरा मैटर टाइप करना है। टाइपिंग से पहले कीबोर्ड को अच्छी तरीके से आप चेक कर लें और एग्जामिनर को हिंदी रेमिंगटन गेल की बोर्ड सिलेक्ट करने के लिए कहें। और जैसा कि मैंने पहले आपको बताया है कि टाइपिंग के दौरान वर्ड को ना सुधारे और ना ही कोई गलत वर्ड अगर कोई टाइप हो गया है तो ना ही उसे कोई बैक स्पेस से डिलीट करे, सीधे ही जंप करके नए वर्ड पर आगे बढ़ जाएं। बच्चों, जैसे ही आपकी हिंदी की टाइपिंग कंप्लीट होगी उसके बाद कुछ समय का ब्रेक दिया जाएगा, जिसमें उसके बाद अगले पड़ाव में आपको एक टेस्ट दिया जाएगा जिसमें पिचहत्तर मिनट का समय रहेगा और पिचहत्तर अंक के पिचहत्तर क्वेश्चन रहेंगे। और ये क्वेश्चन रहेंगे लगभग कंप्यूटर के, रीजनिंग टेस्ट रहेगा, जनरल एबिलिटी टेस्ट जिसमें कंप्यूटर नॉलेज और जनरल नॉलेज पूछा जाएगा। देखिए बच्चों, सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट कौन-कौन से पॉइंट है एमसीक्यूज़ में, हम इसे जानेंगे। CPCT exam में कंप्यूटर में networking, operation system, MS Excel formula and MS Word shortcut key, hardware part and software के साथ साथ प्रोटोकॉल से संबंधित प्रश्न पूछे जा रहे हैं। कंप्यूटर में बेसिक कंप्यूटर कम पूछा जा रहा है। यह मेरा अपना एक्सपीरियंस है, आप इन्हीं टॉपिक को ज़्यादा पढ़ें। पिछली एग्ज़ाम का एनालिसिस किया जिसमें मैंने ये देखा कि आपको ये टिप्स देना सही है और बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। कंप्यूटर नॉलेज एंड जनरल से लगभग पिचहत्तर अंक के प्रश्न पूछे जाने हैं। इसके लिए आप कंप्यूटर के प्रश्नों को अध्ययन करें और मैंने अपने ही इस यूट्यूब चैनल पर अपलोड किए हैं, जहां पर आप इसकी हेल्प से अपनी तैयारी को और बेहतर बना सकते हैं। आप इस चैनल के प्लेलिस्ट में जाइए और सारे कंप्यूटर के चैप्टर्स को रीड कर लीजिए। आगे समझते हैं CPCT इंग्लिश टाइपिंग टेस्ट और हिंदी टाइपिंग टेस्ट पास करने के लिए हमें प्रतिदिन लगभग टाइपिंग की प्रैक्टिस दो घंटा करनी ही चाहिए और यह तीस दिनों तक करना हमें अनिवार्य है। सुबह हिंदी एवं शाम को अंग्रेजी में।
जब तक आप अंग्रेजी में 40 और हिंदी में 30 की स्पीड ना ले लेते तब तक आपको अपनी तैयारी को बेहतर बनाने की कोशिश करते ही रहना है और एक बार में ही आपको CPCT पास करना है। जब आप एग्ज़ाम देने जाते हैं तो आपकी स्पीड पाँच डब्ल्यू पी एस कम हो जाती है, इसलिए प्रैक्टिस में हमेशा पाँच डब्ल्यू पी एस स्पीड ज़्यादा ही रखें। ये मेरा अपना एक्सपीरियंस है कि मेरी टाइपिंग स्पीड लगभग 45 वर्ड पर मिनट आती थी अंग्रेजी में, लेकिन जब मैं पेपर दे रहा था तो थोड़ा एक्साइटेड था, लेकिन पेपर कैसा आएगा ये हमें पता नहीं था। मैंने पाया कि मेरी स्पीड 45 से लगभग 40 हो गई थी। कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स समझे आप। हिंदी टाइपिंग में आप ज़्यादा ध्यान दें, क्योंकि अंग्रेजी टाइपिंग तो आसानी से टाइप हो जाती है और निकल भी जाती है समझो, पर हिंदी टाइपिंग रेमिंगटन में होती है, इसमें कुछ बटन बदल दी गई है। आपको सिर्फ रेमिंगटन गेल पर ही टाइपिंग करना है, तभी आप सफल होंगे। बच्चों, एग्ज़ाम में सबसे पहले आप अपने कीबोर्ड को चेक करें अच्छे से, सारी बटन काम कर रही है या नहीं, कीबोर्ड जाम है तो ऐसी कंडीशन में आप एग्जामिनर से बात करें और कीबोर्ड चेंज करने का आश्वासन ना देने से बेहतर है कि आप उसे चेंज करवाएं और तुरंत ही कीबोर्ड आप बदल लें। समय का बहुत महत्व होता है, इधर उधर देखकर समय का बर्बादी ना करें। हमने हमारी वेबसाइट पर एग्ज़ाम से संबंधित, कंप्यूटर से संबंधित सारे प्रश्न अपलोड कर दिए हैं। इस चैनल पर भी अपलोड किए जा चुके हैं, आप प्लेलिस्ट पर जाकर चेक कर सकते हैं।